नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों 25 तारीख यानी कि शनिवार को रामटेक में सबसे ज़्यादा भीड़ थी। हर साल की तरह इस साल इस बार भी ये भीड़ थी और भीड़ इसलिए थी कि हर बार की तरह इस बार भी बड़े धूमधाम से झांकी निकाली गई, जिसमें बहुत सारे लोग, पूरे ज़िले से लोग आते हैं। लेकिन खास बात यह है कि इस बीच और इसी दिन एक ऐसी घटना हुई कि रामटेक पुलिस स्टेशन अंतर्गत ये घटना हुई और रामटेक पुलिस थाने में ही काम करने वाला जो कि होमगार्ड की ड्यूटी करता है, जिसका नाम है मनीष भारती। मनीष भारती की वजह से विवेक खोबरागड़े की जान गई, ऐसा आरोप है। हम आपको पूरी कहानी बताते हैं कि आखिर हुआ क्या था। जैसा कि लोग झांकी देखने रामटेक पहुंचते हैं, वहाँ के स्थानिक भी झांकी देखने जाते हैं। उसमें से एक नाम जो कि मैंने आपको बताया कि विवेक खोबरागड़े अपने दोस्त फैजान के साथ में झांकी देखने गया। झांकी देख के जब वो वापस आ रहा था तो उसे, उसकी गाड़ी को किसी ने रोका और उस गाड़ी को रोकने वाला मनीष भारती और उसके कुछ दोस्त थे, जिसमें जितेंद्र गिरी और अन्य कुछ उसके दोस्त थे जिसने इसके गाड़ी को रोका। उसके बाद इन दोनों के बीच में बहस होने लगी। आरोप है कि विवेक खोबरागड़े के ऊपर ज़बरदस्ती ये आरोप लगाया गया, यानी कि मनीष भारती ने आरोप लगाया कि तूने मेरी गाड़ी को ठोका। और ये बात सच भी है कि मनीष की गाड़ी ठीक ठुकी हुई थी, लेकिन इस बीच सवाल ये उत्पन्न होता है कि अगर मनीष की गाड़ी को किसी ने अगर इतनी बुरी तरीके से ठोका तो स्वाभाविक सी बात है जिस गाड़ी ने उसकी गाड़ी को टक्कर मारी होगी उसकी गाड़ी में थोड़ी बहुत खरोच या डैमेज तो होना लाजमी है। लेकिन बड़ा प्रश्न ये है कि विवेक की गाड़ी जैसी थी वैसी ही है, उसमें कोई खरोच नहीं था। यानी कि ऐसा बोल सकते हैं कि जो होमगार्ड है मनीष भारती, वो ज़बरदस्ती विवेक खोबरागड़े के ऊपर आरोप लगाया और ज़बरदस्ती आरोप लगाते लगाते उसके उसके साथ उसने बहस किया। अपने दोस्तों के साथ में विवेक खोबरागड़े और उसके फैजान दोनों को मनीष भारती ने इतना मारा कि वो ठीक से बोल नहीं पा रहा था। यहाँ तक मारपीट होने के बाद विवेक खोबरागड़े को मनीष ने धमकी दिया कि तू मुझे जानता नहीं है कि मैं कौन हूँ, मेरा नाम पूरे रामटेक में चलता है, मनीष भारती, किसी को भी यह नाम पूछ लेना। इस तरीके से बहुत सारी धमकियाँ दिया और उसके बाद उससे पैसे की भी डिमांड किया। विवेक और फैज़ान जो कि पहले से काफ़ी डरे सहमे हुए थे और जब उसने बताया कि मेरा ऐसा नाम है, मैं होमगार्ड की ड्यूटी करता हूँ, तो एक साधारण गरीब परिवार का लड़का जो कभी इन सारी चीज़ों से गुजरा ना हो, जिसके पिता एक सिक्योरिटी गार्ड हो, एक आठ दस हज़ार की नौकरी करते हो, ऐसे साधारण परिवार का लड़का लाजमी सी बात है कि ज़रूर डर जाएगा। और उसे अगर कोई इतनी बुरी तरह मार रहा है तो शायद किसी का भी डरना लाजमी है, किसी भी साधारण व्यक्ति का। उसके बाद फैज़ान ने अपने दो अपने भाई रेहान को फ़ोन किया रेहान को उसने पूरी घटना की जानकारी दी। रेहान घटनास्थल पे पहुंचा और रेहान ने अपने फ़ोन पे से यानी कि ऑनलाइन अकाउंट से दस हज़ार रुपये उसके दोस्त जिसका नाम है जितेंद्र गिरी उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र किया, जिसकी स्लिप एक बड़ा प्रूफ है कि इसी आसपास ये, ये ट्रांसफ़र हुआ और घटना इसी समय हुई। खास बात यह है कि मनीष अपने नाम का, अपने पद का इस कदर दुरुपयोग किया कि उसने यहाँ तक बोला कि अगर तू पैसे नहीं देगा तो मैं गाड़ी से पेट्रोल निकाल के तुम दोनों को यहीं आग लगा दूंगा। जो पहले से इतना मार खा चुका है उसे अगर इस तरह की कोई बात करे तो आप समझ सकते हैं कि आदमी किसी भी हद तक जा सकता है। अगली सुबह जब विवेक के पिता अपने ड्यूटी से सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करते थे, वो सुबह घर आए, छः बजे दरवाज़ा खटखटाया तो विवेक काफ़ी डरा हुआ था, डर के मारे वो थर-थर कांप रहा था। पिता ने पूछा कि आखिर क्या हुआ, तो उसने बताया कि कल रात मैं झांकी देखने गया था और मेरे साथ में मेरे दोस्तों के साथ में ऐसी ऐसी घटना हो गई। उसकी हालत काफ़ी नाजुक थी, काफ़ी डरा हुआ था। तो एक स्थानिक वहाँ के जो हॉस्पिटल है वहाँ पे उसको लेकर जाया गया और लेके जाने के बाद डॉक्टर ने बोला कि इसके छाती में, पेट में बुरी तरह से इसे चोट लगी है, तो इसे कामटी या nagpur जैसे किसी बड़े अस्पताल में इसे लेकर जाना ज़रूरी है। गरीब पिता अपने बेटे विवेक को हॉस्पिटल ले जाने के लिए निकला तो ज़रूर, लेकिन अफसोस कि विवेक रास्ते में ही दम तोड़ दिया, मर गया। जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई तो जो प्राइमरी रिपोर्ट है उसमें यह जानकारी मिली कि मार की वजह से उसके पेट के अंतड़ियाँ डैमेज हो गई थी, इसकी वजह से विवेक की मृत्यु हो गई। इस प्रकार आपने देखा कि मनीष भारती जो होमगार्ड की ड्यूटी करता था और सूत्र बताते हैं कि पहले से भी लोगों को काफ़ी परेशान करता था, खास करके रामटेक एक टूरिस्ट प्लेस है जहाँ पे कपल्स, फैमिली बहुत लोग जाते हैं। होमगार्ड की वर्दी और ऊपर से एक जैकेट लगाकर लोगों को आए दिन ये परेशान किया करता था, लेकिन धीरे-धीरे इसकी हिम्मत, इसकी जुल्लत इतनी बढ़ गई कि ये मृत्यु तक यानी कि मर्डर तक इसने कर दिया। खैर, इस पे जांच चल रही है, आरोपी फिलहाल पुलिस की हिरासत में है, मनीष भारती और उसके दोस्त जो भी थे। और सवाल ये है कि क्या एक गरीब परिवार के परिवार को न्याय मिलेगा, या फिर वो होमगार्ड की ड्यूटी करता था इस वजह से उसे पुलिस का संरक्षण मिल जाएगा, या फिर उसके साथ में, अ, आरोपियों जैसा ट्रीटमेंट नहीं किया जाएगा। ऐसे कई सवाल हैं जो आम व्यक्तियों के उप-, के मन में और परिवार वालों के मन में घूम रहे हैं। फिलहाल हम इस घटना की जानकारी हर एक चीज़ आप तक लेकर आते रहेंगे, आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।